एक तो मैं आपको बढ़ाई देता हूँ, आपने ये सवाल पूछा, इस सवाल से मैं पुरा विश्वा से कह सकता हूँ, का आप जमीन से जुड़ी हुई कार करता है, लोगों के बीस्थ रहकर के, लोगों के सुख़ुक को जानने वाली बहन है आप, और इसलिए मैं पहले तो आपको बढ़ाई देता हूँ, देखिए, मुझे लगता है, यानि हमें थोड़ा अध्यान करना चाहिए, मुझे लगता है, कि जो भी तीन तलाग के पक्षमे बाते करते हैं, तीन तलाग की वकालत करते हैं, ये भोट बेंग भूखे लोग, मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं। अच्छा कुछ लोगों को लगता है, कि पर ये तीन तलाग से तो, सिर्फ महिलाओ को ही बात हो रही हैं। तीन तलाग से जो नुक्सान होता है न, वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है। उसका दारा उससे भी बड़ा है। आप सोचिए, बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो। और आरदस साल के बाद, तीन तलाग कहकर के उसको कोई निकाल दे। तो उस माबाप का क्या होगा, जिसके घर में बेटी वापिस आती है। उस भाई का क्या होगा, वो भाई, पिता, सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं। इसलिए तीन तलाग से सिरफ बेटियों को ही अन्याय होता है, इतना नहीं। पूरे परिवार तबाह हो जाते हैं। माता, पिता, भाई, सब दुखी हो जाते हैं। और देखिए, दुनिया के अनेक मुस्लिम बाउले देश। इसका इसलाम से समंध होता हैं। तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाग खतम नहीं करता। मुस्लिम बाउले देश। जहां पूरी तरह इसलाम राज्य हैं। वहां भी तीन तलाग बंद कर दिया है। मैं परसो हूँ, इजिप्ट में था, मिस्र में था। मिस्र में इजिप्ट में, नाइंटी परसंट से ज़्यादा सुन्नी मुस्लमान समा जाए। और इजिप्ट में, आच्छे 80-90 साल पहले, तीन तलाग की प्रधा को समाप्त कर दिया। हमसे 90 साल पहले। अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भई। अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है, तो इंडोनेश्या में क्यों नहीं होता। अगर तिन तलाग इस्लाम का जरूरी अंग है तो कतर जॉर्ड़ान सीरिया बंगलादेश यह तो सारे मुस्लिम बस्ति वारे देश है वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसल्मान बेटियों पर तीन तलाग का फंदा लटका कर कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते हैं यही लोग तीन तलाग का समर्थन भी करते हैं और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुस्लिम बेहने बेटियां मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है मोदी के साथ कड़ी रहती है साथियों भारत के मुसल्मान भाई बेहनों को भी यह समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फायदा लेने के लिए उनको बरबात कर रहे हैं आज कल हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को बढ़काने का काम हो रहा है आप मुझे बताईए एक घर में परिवार के एक सदसे के लिए एक कानून हो परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानून हो तो क्या वो गर चल पाएगा क्या कभी में चल पाएगा क्या फिर ऐसी दोहरी व्यवस्ता से देश कैसे चल पाएगा हमें याद रखना है कि भारत के सम्विधान में भी नागिरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है साथियों ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसल्मान मुसल्मान करते हैं अगर ये मुसल्मानों के सही माइने में हितेशी होते तो अधिकाउस परिवार मेरे मुसल्म भाई बहन सिक्षा में पीछे न रहते हैं रोजगार में पीछे न रहते हैं मुसिबत की जिन्दगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते हैं और सुप्रिम कोट ने बार बार कहा है सुप्रिम कोट डंडा मारती है कह रही हैं कॉमन सिविल कोट लाओ लेकिन ये वोट मेंक के भुखे लोग कोट वोट कोट है कोट प्रूड़ कोकोट कोट है कोट प्रूब ताय strange about कोट है आजना आपको एक और बात बचाना चाहता हूं अगर आप हमारे मुसल्मान भाई बेहनों की तरफ देखोगे और मैं देखता हूं कि जो हमारे पस्मन्दा मुसल्मान भाई बेहन है ये वोट बेंक की राजनिती करने वालों ने हमारे जो पस्मन्दा मुसल्मान भाई बेहन हैं उनका तो जीना भी मुश्किल करके रखा हुआ है वो तो तबाह हो गए उनको कोई फाइदा नहीं मिला है बेकस्ट में घुजरा करते हैं उनके आवाज सुनने के लिए कोई तयार नहीं है उनके ही धर्म के एक वर्ग ने पस्मन्दा मुसल्मानों का इतना सोशन किया है लेकिन इसको उपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई जो पस्मन्दा मुसल्मान है उन्हें आज भी बराबरी का हक नहीं मिलता उन्हें नीचा और अच्छूत समझा जाता है इसी समाज में मैं मुसल्मान समाज की बात कर रहा हूँ मुसल्मान भाईयों में जो हमारे पस्मन्दा भाई बेहन है जो पिछडे हुए हैं मैं उनकी बात करता हूँ पस्मन्दा मुसल्मान मोची होते हैं विस्ती होते हैं जोगी होते हैं लाल बेंगी होते हैं बटियारा होते हैं मिरासी होते हैं डफाली होते हैं मुकेरी होते हैं मदारी होते हैं जुलाहा होते हैं लंबाई होते हैं बेदा होते हैं बामनिया भी होते हैं छिया होते हैं लहरी होते हैं हलदर होते हैं सिकदर होते हैं कितनी ही जातिया ये सब इतने पिछडे रहे हैं इनके साथ इतना भेज़वा हुआ है भाईयों बहनों इस बेदभाव का नुक्सान उनकी कई वीडियों को भुगत ना पड़ा लेकिन भाजपा देश के हर नागरिक के लिए सबका साथ सबका अभिकास की भावना से काम कर रही है